हाँ, okay. So adder and subtractor हम कर रहे थे। एक क्वेश्चन बचा था, मैंने बोला था कि टाइम टेकिंग है तो कल करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो है उसको हो गया ऑन, वो नहीं हुआ, दिख तो रहा था, अच्छा नहीं हुआ।
ओके, सो यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है जो हमने बाकी क्वेश्चंस किए हैं वो समझना इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन में मेन डिफरेंस ये है कि जो इनपुट अप्लाइड है x3, x2, x1, x0 और y3, y2, y1, y0, ये आपको गिवन है 1100 एंड 0100। अभी तक के हमने जितने भी क्वेश्चन किए थे कल, किसी में भी इनपुट गिवन नहीं था कि ये इनपुट है, सर्किट गिवन था, गेट का डिले गिवन था, आपको टोटल डिले निकालना था, जिसके लिए फॉर्मूला हमने क्या यूज किया था, टोटल डिले का फॉर्मूला हमने यूज किया था कि delta T C out into N minus one plus maximum of delta T C out comma delta T sum. इसको हम लोग बोलते हैं मैक्सिमम प्रोपेगेशन डिले। ये मैक्सिमम डिले जो किसी भी वर्स्ट केस में आ सकता है, लेकिन हमको ये पता है ना, हमने तो पहले देखे भी ऐसे इंस्टेंसेस कि भाई किसी सर्किट का, जैसे कि फॉर एग्जांपल मल्टीप्लेक्सर वाला एक हमने डिले वाला क्वेश्चन किया था कि भाई एक आ, एक कंडीशन में सिक्स नैनो सेकेंड आ रहे हैं, दूसरे कंडीशन में फाइव नैनो सेकेंड आ रहे हैं, तो हम क्या डिक्लेयर किए थे, हम डिक्लेयर किए थे सिक्स नैनो सेकेंड। तो सिक्स नैनो सेकेंड तो वर्स्ट केस डिले था ना। कुछ केसेस में वर्स्ट केस डिले मिले ऐसा कंपलसरी नहीं है, हमेशा वर्स्ट केस डिले नहीं मिलेगा, कभी कम भी मिल सकता है। तो अब दिक्कत यह है कि यहाँ पे अगर मैं ये टी कैलकुलेट कर भी लूँगा तो ये मैक्सिमम प्रोपेगेशन डिले, लेकिन मुझे इस पर्टिकुलर इनपुट कंडीशन पे ही डिले चाहिए, मतलब एक स्पेसिफिक डिले चाहिए, स्पेसिफिक प्रोपेगेशन डिले चाहिए। I don't want maximum propagation delay.
ठीक है, तो पहली चीज तो ये डिफरेंस क्लियर होना चाहिए कि अभी तक हम मैक्सिमम प्रोपगेशन डिले फाइंड कर रहे थे, या अगर वर्ड मैक्सिमम नहीं भी दिया है तो अगर कोई इनपुट स्पेसिफिक नहीं है तो हम मैक्सिमम ही निकालते हैं बाय डिफॉल्ट। बट अगर मुझे स्पेसिफिक इनपुट दिया है तो मैं एग्जैक्ट डिले निकालूँगा, ना कि मैक्सिमम प्रोपगेशन डिले। ठीक है, तो पहली चीज तो डिफरेंस हुआ दोनों क्वेश्चन में, है ना। ओके, सो अब क्वेश्चन को एक बार दोबारा देखिए कि जो हमने डिस्कशन किया उसके बेसिस पे क्या लग रहा है कि कैसे स्टार्ट होगा और क्या पॉसिबिलिटी लग रही है, एक बार चेक कीजिए, फिर मैं भी सॉल्व करूँगा। तो जस्ट मैंने सिर्फ इतना बताया है कि क्वेश्चन डिफरेंट कैसे है, बाकी क्या होगा वो तो हम देखेंगे ये भी एग्जैक्टली। ओके, ये सर्किट भी आपको दिया हुआ है, एक्स नॉट वाई नॉट। इसमें बस आप नेमिंग कन्वेंशन समझ लो, जैसे सी आउट और वो रहता था, यहाँ पे जेड यूज कर लिया उसकी जगह, है ना, तो उस पर पहले फोकस कर लो। और देखो हो क्या रहा है, ये पहला एडर है आपका, जैसे ही एडिशन कंप्लीट करेगा, हम जो ऐसे करके बनाते थे कि जो इनपुट कैरी है इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड ऐसे बना रहे हैं, ये इनपुट के या मतलब कैरी फॉरवर्ड जो है वो ये दिख रहा है, ये कैरी फॉरवर्ड है, ये आपका कैरी फॉरवर्ड है, एंड ये आपका सम जनरेट जो हो रहा है वो है sum generated, this is this sum which is being generated. तो ये सम का नाम तो दिया हुआ है S naught, S one, S two and S three. ये एक्स नॉट है, ये वाई नॉट है, ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ये एक्स थ्री है और ये वाई थ्री है। ठीक है, ये जेड नॉट है, this is Z one, Z two, Z three and this is Z four. Okay, अब GATE के डिले भी दिए, उसको हम बाद में कंसिडर करेंगे। अच्छा, अब देखो यहाँ पे पहली चीज कि इनिशियली सब कुछ जीरो पे गिवन है। मतलब देखो, कहने का मतलब ये है कि all the inputs are zero like this. ये देखो initially double zero double zero plus double zero double zero like this, all the bits are zero. ये देखो ये दिया हुआ है। पहली चीज तो ये समझ लो, इनिशियल कंडीशन ये है, इनिशियल कंडीशन ये है, assume all the inputs to the 4 bit adder are initially reset to 0। लेकिन अब ये बोल रहा है आपको, यहाँ पे ध्यान से देखो कि ये जो t is equal to 0 पे जो इनपुट अप्लाइड है, तो ये x इनपुट है और ये y इनपुट है, ये है double one double zero and this is zero one double zero. And इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट है कि z naught को भी इनिशियली 1 दे दिया गया, ये अप्लाइड होगा, ठीक है। चलो अब अगर मैं ये अप्लाई करता हूं तो देखिए इसमें चेंजेस क्या क्या होंगे। देखो तो x जो है वो डबल वन डबल जीरो है, तो ध्यान से देखिए one one double one double zero ये x आ गया, फिर y है zero one double zero zero one double zero, okay. Z naught कितना इनिशियली 1, ठीक है। मैं कंप्लीट सॉल्व नहीं कर रहा हूं, स्टार्ट जस्ट आपको बता रहा हूं, आप एक बार यहां देख लीजिए, पहले समझ लीजिए, फिर आपको अगेन टाइम रहेगा क्वेश्चन को सॉल्व करने का। सो देखो इनिशियली ये दिया था, सारे बिट जीरो थे, ठीक है। अब ये इनिशियल t इक्वल टू जीरो पे ये अप्लाइड है, t इक्वल टू जीरो पे ये अप्लाइड है, तो ये देखो मैंने लिख दिया इनपुट सब, ठीक है, ये सब इनपुट्स मैंने लिख दिए हैं। अब आउटपुट बताओ क्या होगा। देखो zero plus zero plus one sum कितना होगा, 1, आउटपुट क्या भी कितना होगा, 0। ये तीनों इनपुट 0, तो ये सम भी 0, ये कैरी भी 0। 1 plus 1 sum is equal to 1, carry is equal to 0। 0 plus 1 plus 1 sum is equal to 1 and carry will be equal to, एक second, sorry, 1 plus 1 sum is equal to 0, sum is equal to 0, this carry is equal to 1, and now this 0 plus 1 plus 1, so sum is equal to 0 and carry is equal to 1. यहां पे आपको इस चीज को नोट करना है कि आपका चेंज क्या क्या हुआ। ये तो इनपुट में चेंज हुआ, आउटपुट में चेंज जो है ये देखो सारी बिट जीरो थी, तो जो जो 1 हुआ वो चेंज हुआ, जहां जहां पे 1 दिख रहा है वो चेंज हुआ, तो इस 1 को मैं हाईलाइट कर दिया।
फिर इस वन को मैं हाईलाइट कर दिया। ये देखो, ये तो इनपुट का चेंज है, इसको हमको नहीं देखना है कुछ भी। कैरी या आउटपुट सम में क्या चेंज है उसको हमको देखना है। एंड फाइनली ये वन, तो ये तीन वन में चेंजेस मुझे दिख रहे हैं, बाकी मुझे चेंजेस नहीं दिख रहे। तो और ये भी क्रिस्टल क्लियर है कि सबसे लास्ट में तो यही चेंज होगा, सबसे लास्ट में तो यही चेंज होगा। ओके, तो ये कब चेंज होगा यही मुझे कैलकुलेट करना है। लेकिन पिछले क्वेश्चन जितना आसान नहीं होगा, थोड़ा सा इसमें एफर्ट लगेगा, डिस्कशन की नीड होगी। अच्छा, अब देखो, एक चीज तो एकदम देखने से ही दिख रही है, इसको बना के देखने की नीड नहीं है कि ये जो डीले होगा, ये चेंज, ये इस डीले के सामने कुछ भी नहीं होगा। तो मैं इस पे फोकस नहीं करता हूं, क्योंकि वैसे भी ये वन किस आगे इफेक्ट नहीं है, इस वन का आगे कोई इफेक्ट नहीं। अगर इस वन का आगे इफेक्ट होता तो मैं उसको भी कंसिडर करता, लेकिन इस वन का आगे कोई इफेक्ट नहीं है। एंड इस डीले के कंपैरिजन में ये डीले ऑलमोस्ट बहुत ही मिनिमम दिख रहा है, तो मेरा फोकस ये होगा। लेकिन इस पे डायरेक्ट फोकस नहीं करूंगा, इसके थ्रू जाऊंगा मैं। अब देखो, ये तो चेंजेस ही नहीं हुए ना भाई, वेवफॉर्म वाला याद है, अगर कोई वेवफॉर्म चेंज ही नहीं हुआ तो उसमें तो डिले कुछ काम का ही नहीं हुआ ना। मतलब यहां तो चेंज ही नहीं हुआ, ये जीरो चेंज ही नहीं हुआ, ये जीरो चेंज ही नहीं हुआ, तो ये डिले बेसिकली डिले में एडअप नहीं होगा कुछ भी। ये डिले को आ, क्या बोलना चाहिए, वो नहीं करेगा कुछ, एड ऑन नहीं करेगा बेसिकली, ठीक है। तो डिले पहला सबसे डिले ये, ये क्या मिलेगा, ये वन, ये वन जो डिले है वो किसके कारण मिला है, क्योंकि इनपुट में ये दो चेंजेस हुए। हमारा जो फोकस है वो स्टार्ट यहां से होगा कि जब ये दोनों मैंने वन दिया उसके कारण ये वन कितने देर के बाद चेंज हुआ। तो मेरा इंपैक्ट होगा कि ये दोनों इनपुट वन करने से ये जो आउटपुट कैरी वन हुआ ये कितने देर के बाद हुआ। फिर इस वन होने के कारण ये आउटपुट कैरी वन आ रहा है, क्योंकि अगर ये वन नहीं होता तो ये वन आउटपुट कैरी नहीं मिलता, ठीक है। ये वन के साथ इस वन का कंट्रीब्यूशन है इसको वन करने में। फिर मैं देखूंगा कि ये कितने देर के बाद हुआ था, फिर इसके वन होने से ये वन कितने देर के बाद हुआ। तो मैं इसके पहले की स्टोरी पे नहीं जाऊंगा, हालांकि ये पॉइंट ऑफ डिस्कशन है, लेकिन क्योंकि इसके कंपैरिजन में ये डिले बहुत ही छोटा है, अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूं। लास्ट में अगर हमको डाउट लगेगा भी आपको किसी को तो वो भी एक बार देख लेंगे कि यार डाउट नहीं भी लगेगा तो ये भी मैं चेक कर लूंगा, बट हमें पता होना चाहिए that is not part of focus, ठीक है। तो फोकस ये है कि ये दोनों वन होने से ये वन कितने देर के बाद हुआ एंड ये वन होने से ये वन कितने देर के बाद हुआ, जिसके लिए इन दोनों फुल एडर का इंटरनल सर्किट जो कि आपको सर्किट में गिवन है।
आई मीन क्वेश्चन में गिवन है। तो इंटरनल सर्किट के थ्रू हमें पता चलेगा, जिसमें कि आपको गेट्स का डिले भी दिया होगा, शायद एक्सॉर का 20 होगा, एंड का 15 होगा या और गेट का 10 होगा। ठीक है, तो जस्ट अब एक बार दोबारा क्वेश्चन को पढ़ो, मैंने जितना बताया उतना सोचने की कोशिश करो एंड उसके बाद सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ो। और क्वेश्चन को समझने में कुछ डाउट है तो पूछिए। सो टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, जल्दबाजी में इस क्वेश्चन में नहीं जाएँगे। और ऐसा भी नहीं है कि अभी जितना टाइम लगा हुआ है एग्जाम में अगर ऐसा रिपीट होगा तो उतना ही टाइम लगेगा। This is the first time, तो टाइम लगना ही है, है ना। तो एक बार समझ लेंगे तो उतना टाइम नहीं लगेगा। सो, अब आप यहाँ पे इंटरनल सर्किट पे आपको जाना पड़ेगा। अब वो इंटरनल सर्किट भी आपको पता होना चाहिए कि नया सर्किट नहीं है आपके लिए। एक फुल एडर को बनाते हैं दो हाफ एडर और एक और गेट से, वो वही वाला सर्किट है। तो सर्किट कुछ भी नया नहीं है, जस्ट थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दिया होगा उसको, वो अपनी स्टाइल में बनाया, हम अपनी स्टाइल में बनाते हैं, दैट्स इट। सो ये आपको दिया हुआ है एक्स एन और ये दिया हुआ है वाई एन, ये जेड एन है और ये दोनों एंड गेट का आउटपुट इस और गेट में जाता है और ये एक्स एन और वाई एन तो सेम है। सो देखो ये वही सर्किट है। पहले तो आपको ये समझना है कि भाई सर्किट में कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं, this is the same circuit. तो ये जो है ये जेड एन प्लस वन हो गया, ये जेड एन प्लस वन हो गया और ये एस एन हो गया। इसी को मैं एक बार फिर से बना रहा हूं।
यहां तक पूरा आ जाएगा स्क्रीन में, ठीक। जरूरत पड़ेगी तो थोड़ा सा वो कर लेना, आना इंपॉर्टेंट है एक साथ। देखो यहाँ पे एक सेकंड देख लो, अगेन पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूं, थोड़ा सा हिंट आपको दे रहा हूं। देखिए मैंने इस सर्किट को दो बार बनाया है, वैसे तो चार फुल एडर है, फोर टाइम्स की नीड थी, लेकिन हमारा काम दो से ही हो जाएगा, क्योंकि देखो मैंने आपको बताया था यहां तक के तो मेरे डिस्कशन का पार्ट ही नहीं है। मेरे डिस्कशन का पार्ट है ये दोनों वन होने से, मतलब x2 और y2 के वन होने से z3 one कैसे हुआ और z3 के वन होने से z4 one कैसे हुआ। तो इसका डीले यहाँ पे, इसका डीले यहाँ पे, बस इतना ही मेरा पार्ट ऑफ फोकस है, वही मेरे को डीले देगा, बाकी कुछ भी डीले नहीं देगा। क्योंकि वेवफॉर्म के रिस्पेक्ट में अगर देखोगे कि कोई आउटपुट अगर चेंज ही नहीं हुआ तो वो डीले में कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। अच्छा कंट्रीब्यूट एक वर्ड है जो मेरे को समझ नहीं आता, डीले में कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। तो डीले में कंट्रीब्यूट वही होगा जहां पे आउटपुट चेंज होगा, क्योंकि आउटपुट चेंज ही नहीं हुआ तो there is no effect in delay, ठीक है। सो देखो अब X N Y N Z N S N Z N plus one, ठीक है। अब देखो अगर मैं इस पे फोकस करूं सीधा तो एक बार जस्ट यहां पहले ध्यान से देख लो, फिर कैलकुलेट करना, मैं टाइम दूंगा लेकिन मैं जितना बोल रहा हूं उतना सुनते चलो, वो कंपलसरी है, बाकी I will give you time, ठीक है। सो देखो तो ये आपका हुआ x2 और y2 और इसके साथ में इनपुट z2। ये देखो x2, y2 और z2, यहीं से मैं स्टार्ट कर रहा हूं, उसके पहले मुझे कोई फोकस नहीं है। अब ये क्या, ये क्या हो जाएगा आपका, ये S2 हो जाएगा और ये S2 होने के बाद ये कितना हो जाएगा, Z3 हो जाएगा।
अब ये लास्ट बिट है तो ये x3 हो गया, ये y3 हो गया और ये कितना हो गया, z3 हो गया। ये z3 होने का मतलब है भाई इसका जो आउटपुट कैरी है वो इसका इनपुट कैरी तो बनेगा ही ना, ये तो ऑब्वियस सी बात है। इसका जो आउटपुट कैरी है वो इसका इनपुट कैरी बनेगा ही, तो ये इसका आउटपुट कैरी तो इसका इनपुट कैरी बन गया, एज सिंपल एज दैट। तो ये आपका हो गया S3 और ये आपका हो गया Z4। डिले कितना कितना गिवन है, एक्सॉर गेट में 20 का है, एंड में 15 है ना, एक्सॉर में 20 का है, एंड में 15 है, और गेट में 10 होगा, ठीक है। 20, 15, 15, 20 एंड 10। ओके, अब देखो प्लीज सी, x2 और y2 कितना अप्लाई करोगे? ये चलो एक काम करो, इतना मैं बनाया हूं, एक बार आप ट्राई करो, फिर मैं ट्राई करता हूं। एक अटेम्प्ट करना चाहो तो आप करो, इससे कुछ चीजें क्लियर होनी चाहिए। बस एक चीज को ध्यान रखना है, अगर किसी गेट का आउटपुट चेंज ही नहीं होता है तो वो डिले में कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। गेट का आउटपुट चेंज नहीं होगा तो वो डिले में कंट्रीब्यूट नहीं होगा। अब आपके पास स्पेसिफिक वैल्यू है, जहां पे गेट का आउटपुट चेंज होगा उस डिले को कंसीडर करना है, जहां पे गेट का आउटपुट चेंज नहीं होगा उसके डिले को कंसीडर नहीं करना। एक अटेम्प्ट आप लीजिए, फिर मैं सॉल्व करता हूं।
ओके, सो देखो, हाँ, थोड़ा सा अटेम्प्ट आपने किया होगा तो देखिए आंसर आया किसी का, ठीक है, एटलीस्ट हाफ बताऊं कि फिर आप ट्राई कीजिएगा। देखो प्लीज सी, पहले ना सभी लॉजिक GATE का आउटपुट लिख लो, क्योंकि देखोगे इनिशियली अगर सब कुछ जीरो होता तो देखो एक्सॉर GATE के दोनों इनपुट अगर जीरो होते तो एक्सॉर GATE का आउटपुट जीरो आएगा, एंड GATE के दोनों इनपुट जीरो है तो एंड GATE का आउटपुट भी जीरो आएगा, और GATE के इनपुट जीरो है तो और GATE का आउटपुट भी जीरो आएगा। मतलब अगर क्वेश्चन में आपको दिया है कि t इक्वल टू जीरो के पहले सभी इनपुट जीरो हैं तो सभी लॉजिक GATE के आउटपुट भी जीरो होंगे, ठीक है। अब जहां जहां पे वन आएगा मतलब वो चेंज हुआ और उसके कारण जो डिले है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो वो मुझे चेक करना है। सो देखो x2 और y2 वन है, तो ये देखो x2 और y2 वन है, और z2 कितना है, z2 जीरो है, ये जीरो हो गया। अब देखो वन और वन एक्सॉर का आउटपुट कितना हुआ, जीरो, वन और वन एंड GATE का आउटपुट कितना हुआ, वन, ये इनपुट जीरो हो गया और यहां से ये इनपुट भी जीरो हो गया, तो ये आउटपुट कितना हो गया, जीरो, ये इनपुट जीरो हो गया और यहां से ये इनपुट भी जीरो हो गया, so this is also zero. और GATE का एक इनपुट जीरो, एक इनपुट वन, और GATE का ये कितना आउटपुट आ गया, आना भी चाहिए, तो सब कुछ सही है। अब देखो ये गेट का आउटपुट चेंज नहीं हुआ तो इसका डीले कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। इसका आउटपुट चेंज हुआ है तो ये देखो x2 और y2 तो जीरो पे अवेलेबल था ना, t इक्वल टू जीरो पे, x2 और y2 तो t इक्वल टू जीरो पे अवेलेबल है, तो ये आउटपुट कितने देर के बाद चेंज होगा? ये आउटपुट 15 नैनोसेकेंड के बाद चेंज होगा। एंड गेट का आउटपुट कितने देर के बाद चेंज होगा? 15, क्योंकि देखो एंड गेट का इनपुट कब चेंज हुआ? T इक्वल टू जीरो पे। भाई x2 और y2 1 1 तो t इक्वल टू जीरो पे हुआ ना, तो t इक्वल टू जीरो पे ये चेंज हुआ, तो ये 15 नैनो सेकेंड के बाद ये चेंज होगा। ये तो चेंज ही नहीं हुआ, पहले भी जीरो था बाद में भी जीरो है, तो डिले में कंट्रीब्यूट ही नहीं करेगा, सिंपल। ठीक, अब इसमें भी डिले में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, इसमें भी डिले में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, ये जीरो पे है, ये इनपुट 15 नैनो सेकेंड पे है और ये जीरो है, तो अब इसका डिले 10 है, तो 15 और 10 ये कब मिलेगा मुझे? 25। 25 नैनो सेकेंड के बाद Z3 इक्वल टू 1 हुआ। सो ये देखो, ये चेंज अगर 0 नैनो सेकेंड पे होता है तो ये चेंज मुझे 25 नैनो सेकेंड पे मिलेगा। X2 और Y2 का जो चेंज है वो Z3 तक पहुंचने में 25 नैनो सेकेंड लगेगा। तो जहां पे आउटपुट चेंज नहीं था वहां पे मैंने डिले को इंक्लूड नहीं किया। अब एक बार कंप्लीट करो उसको, ट्राई करो। Now try to complete it, now try to complete it.
ओके, चलिए स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं आगे। सो देखो अब x3 और y3, सो देखो x3 की वैल्यू वन है और y3 की वैल्यू कितनी है जीरो, और ये इनपुट वन है z3। Okay, अब इस एक्सॉर गेट का आउटपुट वन आ गया, ठीक है, एंड गेट का आउटपुट जीरो। ओके, एक्सॉर गेट का ये इनपुट वन है और ये भी वन है, तो ये आउटपुट कितना आ जाएगा जीरो। ये वन यहां पे आ गया, ये वन यहां पे आ गया, तो ये आउटपुट भी कितना आ गया वन। ये जीरो, ये वन, तो ये आउटपुट इज वन। सो अगेन जहां पहले मेरे को ध्यान नहीं देना है उसको तो मैं मार्क कर लेता हूं कि ये देखो ये चेंज ही नहीं हुआ, ये आउटपुट चेंज नहीं हुए तो मैंने उस डिले को कंसिडर नहीं किया, ठीक है। तो जस्ट एक बार देख लो, लास्ट कंक्लूजन है, आंसर आपको यहीं पे मिल जाएगा। देखो अच्छा अब बताओ, यहां तक थे हम लोग ऑलरेडी ना, 25 नैनो सेकेंड, 25 नैनो सेकेंड हो चुके हैं ऑलरेडी। अब इसी के आगे स्टोरी आपकी कंटिन्यू होगी, मतलब ये 25 है, ठीक है, तो ये 25 से ही आगे स्टोरी कंटिन्यू होगी, ठीक है, ओके। अच्छा ये बताओ इस एक्सॉर गेट का आउटपुट कितने देर के बाद मिलेगा? इसका डिले 20 है, तो 25 और 20 45, कितना 20 पे ही मिलेगा, एग्जैक्टली परफेक्ट, क्योंकि भाई x3 और y3 तो t इक्वल टू जीरो पे ही चेंज होगा, तो ये चेंज हुआ लेकिन ये 20 पे ही चेंज हो गया, ये 25 पे डिपेंडेंसी नहीं है, इस आउटपुट की इस 25 नैनोसेकेंड पे डिपेंडेंसी नहीं है। अब देखो इस एक्सॉर गेट का मुझे कैलकुलेशन करना ही नहीं है तो मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूं यहाँ पे। अब ये जो है 1, इसको देखो ये 20 पे है और ये 1 25 पे। हमने तो पहले डिस्कस किया ना 20 और 25 का भी हुआ तो 25 को ही कंसिडर करेंगे। तो 25 पे इनपुट रेडी है, ये 15 नैनोसेकेंड लेगा, ये कितना हो गया आउटपुट 40, ये हो गया 40। एंड ये 40 पे अवेलेबल है, ये, ये कब अवेलेबल है, ये तो चेंज ही नहीं होगा, तो 0 पे अवेलेबल है। तो सीधे सीधे ये 40 है और ये 10 है, 40 प्लस 10 कितना हो गया 50। तो ये मुझे पता चल गया ये 50 नैनोसेकेंड पे चेंज होगा, ये 50 नैनोसेकेंड पे चेंज होगा। अब वैसे तो आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं है, लेकिन ये जो एक और चेंज था ये भी पता कर लेते हैं, क्योंकि अभी तो टाइम है, ऐसी प्रैक्टिस होगी। ये चेंज कितने नैनोसेकेंड पे मिलेगा चेक करो, S not equal to 1 कितने नैनोसेकेंड पे मिलेगा, और पहले इसको नोट कर लो फिर ये क्वेश्चन कर सकते हो। देन आप बताओ एस नॉट कितने देर पे मिलेगा, एंड और कुछ इसके अलावा डाउट है देन यू कैन आस्क। सो इसके लिए ये एक्स नॉट और वाई नॉट है, तो ये एक्स नॉट है और ये वाई नॉट है, ठीक है, और ये आउटपुट यहाँ पे जाएगा और z नॉट, z नॉट यहाँ से आएगा। सो ये आपका z नॉट है और ये तो आपका फाइनल आउटपुट है। इसमें इस एंड गेट का एक आउटपुट आएगा और इसका एक और आउटपुट आएगा। तो ये आपका S1 आ गया और ये आपका Z1 आ गया। तो बस मैं यही जानना चाहता हूं कि Z not equal to 1 के कारण S not equal to 1 आपका कैसे आएगा या कब तक आएगा। निकला आंसर आप लोग का 40। और कुछ, और किसी का आंसर? ठीक है, चेक करते हैं, मुझे नहीं पता अभी कितना है। हम्म, आप लोग का भी सेम है। ठीक है, कैलकुलेट कर लो, एक अटेम्प्ट कर लो, कैलकुलेट कर लो। तो हमारा क्वेश्चन है कि S naught equal to one कितने नैनो सेकेंड पे स्टेबल मिल जाएगा। ओके, तो डिले जो है एक्सॉर गेट का 20 है, एंड गेट का 15, एक्सॉर का 20, एंड गेट का 15 और ऑर गेट का 10। ठीक है, अब इनपुट देख लो एक बार। सो देखो एक्स नॉट वाई नॉट तो 0 0 है और जेड नॉट कितना है, जेड नॉट आपका 1 है, तो ये आउटपुट 0 हो गया, दिस आउटपुट इज 0, तो ये इनपुट 0 हो गया और ये इनपुट 1 है एंड ये इनपुट 1 है, ठीक है, और ये 0 है, दिस इज 0, दिस इज 1, तो ये आउटपुट भी 0 हो गया और ये आपका 1 हो गया and this is 0 and this is 0, ये दोनों 0। तो सबसे पहली बात ये है कि जो जो आउटपुट चेंज नहीं हुआ, जो जो आउटपुट चेंज नहीं हुआ उसको कंसिडर नहीं करना। ये देखो, तो कुल मिला के बचा क्या, एक ही गेट बचा।
एक ही गेट बचा। तो ये जो है ये आपको 20 नैनो सेकेंड पे ही मिल जाएगा। तो ये आपका 20 नैनो सेकेंड पे आ गया। सो, पहले ही हमने जैसे बोला था कि ये जो 20, जो भी डिले होगा इन दोनों से काफी कम ही होगा, ठीक है। अब हमने चेक भी कर लिया 20 नैनो सेकेंड। चेक कर लो पूरा क्वेश्चन, किसी भी स्टेप में कुछ भी डाउट। ओके ठीक है, इसको मिटा दूं, हो गया क्लियर, नो डाउट।
ओके, नेक्स्ट है PLD, programmable logic devices. Programmable logic devices, programmable logic devices या PLDs भी बोल सकते हैं, smallest programmable logic devices, PLDs, programmable logic devices. Okay, अब देखो तीन टाइप के PLD हमको पढ़ने हैं। First is PAL, it is programmable array logic. इसके नीचे एक लाइन जानबूझ के छोड़ा हूं तो आप भी स्पेस रख देंगे। PLA programmable logic array, इसका मतलब ये है कि दोनों का फुल फॉर्म एकदम सेम है, बस ए पहले है कि एल पहले है, उससे उसका मीनिंग पूरा चेंज हो जाएगा। ठीक है, उसको वापस वो सेटिंग ठीक कर दे शिमला।
सो ए और एल का फुल फॉर्म वही है, ए पहले होगा कि एल पहले होगा उस पर उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा। क्या चेंज होगा वो मैं लिखवाऊंगा अभी। थर्ड हमको पढ़ना है पी रोम, प्रोग्रामेबल रोम या रीड ओनली मेमोरी रोम, ठीक है। सो यहाँ पे जैसे मैं बोल रहा था कि उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा, ए पहले है कि एल पहले है, तो पी ए एल में we have programmable AND gates और इसके साथ कॉम्बिनेशन में है फिक्स्ड और गेट। अब ये प्रोग्रामेबल और फिक्स्ड का क्या मतलब है वो तो हम पढ़ेंगे, बट पहले एटलीस्ट नोट डाउन कर लीजिए। पी एल ए में दोनों ही आपके प्रोग्रामेबल हो जाते हैं, प्रोग्रामेबल एंड प्रोग्रामेबल, दोनों ही आपके प्रोग्रामेबल हो जाते हैं। और प्रोग्रामेबल रोम में, रीड ओनली मेमोरी में पी ए एल का ऑपोजिट हो जाता है, मतलब एक ही कंडीशन बचती है, that is fixed AND gates, fixed AND gates and programmable OR gates. हम लोग डिटेल पे तो जाएंगे, प्रोग्रामेबल का मीनिंग क्या होता है, फिक्स्ड का मीनिंग क्या है। काफी सिंपल सा, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, बट एक जस्ट कॉन्सेप्ट है, प्रोसीजर है, उसको कर लेना है and it will be easy. और एक आध बार क्वेश्चन कभी आ भी जाता है गलती से, और बहुत इजी क्वेश्चंस।
तो फर्स्ट हेडिंग है PAL, first heading is PAL। तो एक सर्किट में बना रहा हूं, तो लेट मी कंप्लीट, उसके बाद आप उसको स्टार्ट कीजिएगा। ओके, सो, uh, एक मिनट और वेट कीजिए, बस एक एग्जांपल मैं लिख लेता हूँ, देन आप इसको स्टार्ट कीजिएगा। तो let us take an example कि एक मेरे को फंक्शन इंप्लीमेंट करना है, A complement B C complement, A B C complement, A complement B C, और फंक्शन एफ टू इंप्लीमेंट करना है, A complement B C plus A B A complement B complement C complement. ये एक फंक्शन है, मुझे डिजाइन करना है इस पी ए एल से। पी ए एल में प्रोग्रामेबल एंड गेट्स हैं, फिक्स्ड और गेट है, सब कुछ हमें डिस्कस करना है। तो बेटर ये है कि मैं एक बार समझा देता हूं आपके लिए, नोट करना और बनाना भी काफी ज्यादा आसान हो जाएगा, खुद से भी बना पाओगे, देख के कॉपी नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो ए और ए कॉम्प्लीमेंट, ए से ए कॉम्प्लीमेंट को बनाया जाता है, वैसे ही बी से बी कॉम्प्लीमेंट बनेगा, सी से सी कॉम्प्लीमेंट बनेगा।
देन ये एंड गेट है, तीन एंड गेट है जिसके इनपुट इसमें से किसी से भी आ सकते हैं। एंड गेट के input A complement, sorry A A complement, B B complement, C C complement में किसी से भी आ सकते हैं। ये और, लेकिन ये और गेट का इनपुट फिक्स है, ये तीन एंड गेट के आउटपुट से ही आएगा। इस और गेट का भी इनपुट फिक्स है, इस तीन के आउटपुट से ही आएगा। तो जो स्टेटमेंट लिखा था ना, एंड गेट्स प्रोग्रामेबल है और गेट्स फिक्स्ड है, तो ये जो और गेट है फिक्स्ड है, मतलब और गेट का इनपुट फिक्स्ड है। एंड गेट्स के इनपुट प्रोग्रामेबल है, हम चेंज कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे कि पहला फंक्शन अगर मुझे बनाना है तो यहां पे ध्यान से देखो, पहला फंक्शन अगर मुझे बनाना है तो I want A complement B C complement, then I want A B C complement and then I want A complement B C. अब अगर मुझे ये तीनों फंक्शन चाहिए तो मैं ये कर सकता हूं प्लान कि भाई पहले एंड गेट से मुझे A complement B C complement मिल जाए, यहां से मुझे ए बी सी कॉम्प्लीमेंट मिल जाए और यहां से मुझे ए कॉम्प्लीमेंट बी सी मिल जाएगा। तो मुझे पता चल गया कि इस एंड गेट के क्या क्या इनपुट होने चाहिए, A complement B C complement होना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, ए कॉम्प्लीमेंट इनपुट होना चाहिए, यहां पे क्रॉस मार्क लगा दूंगा, बी इनपुट होना चाहिए और सी कॉम्प्लीमेंट इनपुट होना चाहिए। अब मान लो यहां पे मुझे कोई दूसरा फंक्शन चाहिए तो मैं क्रॉस की पोजीशन को चेंज कर दूंगा, क्योंकि क्रॉस की पोजीशन तो मेरे हाथ में है। लेकिन एंड गेट के इनपुट से और गेट मिलेगा, ये कनेक्शन फिक्स्ड है, ये अपने हाथ में नहीं है। इनडायरेक्टली अपने हाथ में है कि इसका इनपुट अपने हाथ में है, बट डायरेक्टली अगर मैं देखूंगा तो एंड गेट का इनपुट प्रोग्रामेबल है, हम चेंज कर सकते हैं, और गेट का इनपुट प्रोग्रामेबल नहीं है, हम चेंज नहीं कर सकते, वो फिक्स्ड। अब ये जो क्रॉस नोटेशन है इसका मीनिंग क्या है ये भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अगेन ये तो एक सिंबल है, एक नोटेशन है, एक्चुअल सर्किट ऐसा नहीं होगा। और वैसे भी एंड गेट के एक ही इनपुट मैं शो कर रहा हूं, वहां से छह इनपुट आ सकते हैं, तो वो नोटेशन है, वो सिंबल है। एक्चुअल सर्किट अगर आप देखोगे, जैसे फर्स्ट वाला एंड गेट है तो एक्चुअल सर्किट उसका ऐसा होगा कि उसके सिक्स इनपुट होंगे। तो ये देखो, ये आपका इनपुट ए हो गया, दिस इज इनपुट ए, उसके बाद ए कॉम्प्लीमेंट होगा, this is your input A complement, then उसके बाद इनपुट बी होगा, this is your input B, then this is your input B complement, this is your input B complement, this is your input C, and this is your input C complement like this. अब इसका आउटपुट फर्स्ट एंड GATE का एग्जांपल मैंने लिया है, तो इसका आउटपुट मुझे क्या चाहिए, A complement B C complement चाहिए। तो बेसिकली एक्चुअल सर्किट में इस एंड GATE के छह इनपुट है। हमने नोटेशन यहां क्रॉस मार्क के लिए सिंगल इनपुट शो कर लिया है। एक्चुअल ये सर्किट है, क्योंकि ऐसा सर्किट अगर मैं सभी के लिए बनाऊंगा तो काफी कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, बनाने में मुश्किल हो जाएगी, तो नोटेशन के लिए हमने सिंप्लीफाई किया। अब एक्चुअल सर्किट है तो यहां पे ये जो ए कॉम्प्लीमेंट है, यहां पे ऐसे कनेक्शंस बनाएंगे, ये बी है, ये ऐसे कनेक्शंस बनेंगे, और ये सी कॉम्प्लीमेंट है तो अगेन ये कनेक्शंस बनेंगे। ये जो कनेक्शंस है इनको बोला जाता है links. These connection they are called as links. अब ये भी मैं बता देता हूं कि इसके नाम में प्रोग्रामेबल का मतलब क्या है। सो देखो, ये ऐसा एक स्टैंडर्ड सर्किट बना बनाया आता है, जैसे एक आईसी बनी बनाई आती है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट आपने लैब में देखा होगा, एंड GATE और GATE, वैसे ही एक प्रोग्रामेबल लॉजिक डिवाइस जो ये पीएएल है ये बना हुआ आता है। उसके अंदर ये ऑप्शंस होते हैं कि लिंक्स कहां पे क्रिएट होंगे। एंड सबसे अच्छी बात ये होती है कि हमें इसको हाथ से भी नहीं करना पड़ता है, एक प्रोग्राम हम लिखते हैं, उस प्रोग्राम को जब हम रन करते हैं या बेसिकली आप बोलेंगे कि बर्न करते हैं उस डिवाइस पे, तो फिर ये लिंक्स ऑटोमेटिक क्रिएट होंगे विथ रिस्पेक्ट टू ये जो प्रोग्राम्स आप लिखते हैं। ठीक है, तो ये सब कुछ ऑटोमेटिक हो रहा है। प्रोग्राम लिखने के बाद हम बस सर्किट को या इस पीएलए, पीएएल को बर्न करेंगे तो ये कनेक्शंस ऑटोमेटिक चेंज होंगे। एक और क्वेश्चन माइंड में आएगा कि सर इतना सिंपल सा एक्सप्रेशन बनाने के लिए इतना कॉम्प्लेक्स सर्किट की क्या नीड है। तो अब सुनो, यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। ठीक है, सिंपल सा है। अब हो सकता था कि ये और मिनिमाइज होकर और भी छोटा हो जाए, दो तीन GATE से बन सकता था शायद, ठीक है, या मान लो वर्स्ट केस में चार पांच GATE से। यहां पे इतना कॉम्प्लेक्स सर्किट, वो भी छह छह इनपुट का। तो यहां पे क्योंकि इसका वर्ड है प्रोग्रामेबल, आप जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हार्डवेयर की होती है यूज करके एक नया प्रोग्राम लिखोगे, उसको बंद करोगे तो एक्सप्रेशन चेंज हो जाएगा। तो भाई मान लो आपने किसी काम के लिए ये सर्किट को बर्न किया, वो काम हो गया आपका। तो नॉर्मली अगर आपने लैब में एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए हैं और आईसी अगर आपने देखी है, चाहे वो किसी की भी आईसी देखी हो, चाहे ओपैम्प की भली देखी हो या कोई भी डिजिटल लॉजिक गेट्स की देखी हो, वो आईसी अगर वो एंड GATE की है तो वो एंड GATE का ही काम करेगी, उसको आप अंदर से चेंज नहीं कर सकते हो। अगर आपको एंड GATE का काम नहीं है तो आपको उसको फेंकना ही पड़ेगा।
इसीलिए वो जो आईसी होती है उसको हम बोलते हैं application specific integrated circuit, ASIC. Application specific, application specific integrated circuit, जिसके अंदर आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, चाहे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करके या कुछ भी करके, change is not possible, specific है, ठीक है। और ये जो है ये दूसरे टाइप ऑफ डिवाइसेस है जिसको हम लोग बोल रहे हैं प्रोग्रामेबल लॉजिक डिवाइसेस। इसमें अगर आपका ये काम खत्म हो चुका है तो कोई दूसरा काम है, दूसरा काम का मतलब है एक्सप्रेशन चेंज हो जाएंगे, तो आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज करके नया एक्सप्रेशन लिखो, उसको बर्न करो, ये नया सर्किट यहां पे बन जाएगा और आप नए एप्लीकेशन के लिए उसी सर्किट को यूज कर सकते हो। सिंपल वर्ड्स में रीयूजेबल सर्किट्स हैं और जो आईसी बनती है वो यूजेबल नहीं है। तो हम आईसी तक क्यों जाएंगे? तो देखो, नॉर्मली आपने लैब में परफॉर्म किया होगा तो ब्रेडबोर्ड पे परफॉर्म किया होगा, तो वो तो छोटा मोटा सीखने के लिए, लैब में टेस्टिंग के लिए, एक्सपेरिमेंट के लिए सिंपल से सर्किट होते हैं। रियल लाइफ में जो सर्किट्स होंगे उसको एक्चुअली में ब्रेडबोर्ड तो कभी यूज नहीं किया जाता है। तो वहां पे क्या किया जाता है, वहां पे ये किया जाता है कि जो भी आपका सर्किट फाइनल हुआ है एक्सप्रेशन, उसको लैब में फैब्रिकेट किया जाता है। लैब मींस मैन्युफैक्चरिंग में फैब्रिकेट किया जाता है। फैब्रिकेट बनने के बाद उसकी आईसी बनती है और उसको यूज किया जाता है, ना कि वो लॉजिक GATE के थ्रू जो ब्रेडबोर्ड में सर्किट बनाते हैं उसको यूज किया जाता है, ठीक है। तो वो कभी भी रीयूजेबल नहीं होता है। तो देखो रियल लाइफ सिचुएशन में होता कैसे, ये कंपनीज आईसी वाली कैसे काम करती है, इनके पास एक प्रोजेक्ट आता है, एक क्लाइंट आता है, वो बोलेगा मुझे ऐसा ऐसा सर्किट बनाना है। वहां पे जो भी आर्किटेक्ट से जो भी इंजीनियर्स होंगे वो क्या करेंगे, उनकी रिक्वायरमेंट को समझेंगे। वो तो रिक्वायरमेंट वर्बली बताएंगे स्टेटमेंट में, इंग्लिश लैंग्वेज में, मुझे ऐसा ऐसा सर्किट चाहिए, ऐसा ऐसा इनपुट देने से ऐसा ऐसा आउटपुट होना चाहिए। फिर जो इंजीनियर होगा, जो आर्किटेक्ट होगा, जो डिजाइनर होगा, वो उसको अपने डिजिटल के लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा, ब्लॉक डायग्राम्स बनाएगा, उसके आ, वहां पे टेबल बनाएगा, टेबल के बाद इक्वेशंस बनाएगा, इक्वेशन के बाद एक सर्किट बनेगा, उस सर्किट की पहले टेस्टिंग होगी, सर्किट टेस्टिंग होने के बाद फाइनल होगा, तो फिर अप्रूवल के बाद वो लास्ट में जाएगा मैन्युफैक्चर होने, या जो आईसी बनती है फैब्रिकेट होने, बेसिकली वर्ड यूज फैब्रिकेट, तो फिर वो आईसी फैब्रिकेट होती है। वो आईसी बनाने के बाद क्लाइंट को आईसी वापस की जाती है, ना कि ब्रेडबोर्ड पे बेसिक से सर्किट। तो वो आईसी एक बार अगर फैब्रिकेट हो जाती है, उसके इंटरनल कनेक्शंस को आप इंटरनल कनेक्शंस को यू कैन नेवर चेंज, वो आप कभी भी चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन ये जो प्रोग्रामेबल लॉजिक डिवाइसेस हैं इसमें आप डेफिनेटली चेंजेस कर सकते हो।
नया प्रोग्राम लिखोगे, उसको बर्न करोगे, आपका एक्सप्रेशन चेंज हो जाएँगे, नए नए एप्लीकेशंस के लिए उसी सर्किट को रीयूज कर सकते हो। That is the main advantage of this programmable logic devices. And last point इसमें यह है कि यहाँ तो मैंने ऐसा किया है कि ये तीन एंड गेट है और एक और गेट में इसका आउटपुट गया, यहाँ भी ये तीन है, इसका आउटपुट ये और गेट में गया। ऐसा नहीं कि हमेशा ऐसा होगा, अलग-अलग मैन्युफैक्चरर अलग-अलग कॉम्बिनेशंस बना के मार्केट में रख देते हैं, जिसकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो वहाँ जाके परचेज कर लेगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि एक और गेट के अंदर इनपुट में पाँच एंड गेट हो या दो ही हो, वो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन मिलेगी मार्केट में, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो आप परचेज करेंगे। मैंने एक जस्ट रैंडम एग्जांपल यहाँ पे दे दिया। अगेन ये जैसे एक सेट है, मान लो ये एक सेट है, ये दो सेट है, तो इस पीएल में दो सेट है, तो हो सकता है कहीं पे आपको तीन सेट भी मिल जाए, चार सेट भी मिल जाए, तो दैट विल डिपेंड, वो अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशंस अवेलेबल होंगे। आपके लिए जो नियरेस्ट कॉन्फ़िगरेशन, जो भी रिक्वायरमेंट, जो भी अवेलेबल है, आप उसको परचेज करके अपना काम कर सकते हैं। ठीक है, सो अब आप एटलीस्ट इतना अच्छा, वन मोर थिंग लास्ट बची है, फिर आप एक साथ नोट कीजिएगा। अब यहाँ पे सेकेंड फंक्शन में डिफरेंस क्या दिख रहा है? सेकेंड फंक्शन में डिफरेंस दिख रहा है कि दो ही टर्म है, तीन टर्म नहीं। इसका मतलब ये है कि एक टर्म लास्ट वाला मुझे क्या मिलेगा? जीरो। ये दोनों तो आप खुद ही लिख लोगे, आप बना भी लेना उसको। जीरो के लिए हम क्या करते हैं, अब सोचो मैं ए और ए कॉम्प्लीमेंट दोनों को अगर जोड़ दूँगा तो जीरो ही तो हो गया ना। एंड गेट का इनपुट ए और ए कॉम्प्लीमेंट दोनों कर दिया मैं, तो कितना हो गया? जीरो। तो ऐसे केसेस में जनरली हम लोग क्या करते हैं, हम सभी इनपुट्स को कनेक्ट कर देते हैं। तो ए डॉट ए कॉम्प्लीमेंट भी जीरो हो गया, बी डॉट बी कॉम्प्लीमेंट भी जीरो हो गया, सी डॉट सी कॉम्प्लीमेंट भी आपका जीरो ही हो गया। तो स्टैंडर्ड वे ऐसा होता है। ठीक है, तो यहाँ पे एंड गेट्स के इनपुट प्रोग्रामेबल हैं, हम प्रोग्राम चेंज कर करके, बर्न कर करके उसके सर्किट को चेंज कर सकते हैं, अलग-अलग एप्लीकेशन को अलग-अलग एप्लीकेशन बना सकते हैं एक ही सर्किट को रीयूज करके, एक ही हार्डवेयर को रीयूज करके आई शुड से। और और गेट्स के इनपुट जो है फिक्स्ड है, यही मीनिंग है जो हमने लिखा था कि एंड गेट्स प्रोग्रामेबल है लेकिन और गेट्स फिक्स्ड है। ठीक है, अब आप इसको नोट कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो।
ओके, सो आगे के भी आप कनेक्शंस कंप्लीट कर लेंगे। So this is your A, A के साथ ये बी है और बी के साथ ये C complement. So this is A complement, B and C. वैसे यहाँ पे A complement B C, A B complement C complement. तो A complement B C and A B complement C complement.
So this is PAL. AND gates programmable होंगे और गेट्स फिक्स्ड। हाँ, लिंक्स वो ऑटोमेटिक क्रिएट, वही मैंने बताया कि हमको हार्डवेयर में जाके टच करने की फैसिलिटी भी नहीं होती है, हमको लैंग्वेजेस लिखनी है, जो आप आगे जाके मे बी सीखोगे वीएसडीएल वगैरह या जो भी, जो भी हार्डवेयर की जो लैंग्वेजेस होती है वो लैंग्वेजेस लिख के देन हम आईसीज को बर्न करते हैं, देन वो इंटरनल ऑटोमेटिक ही चेंज होगा, वो डिजाइंड रहता है। उसके लिए आ, आप मे बी उसको डिटेल में पढ़ोगे। हमारे आ, ये डिजिटल का पार्ट बेसिकली नहीं है, वो आईसी फैब्रिकेशन या उसका पार्ट है, तो और GATE का पार्ट भी नहीं है वो। अगर हो सकता है कि यहाँ पे उतना डिटेल में भी ना हो तो स्पेशलाइजेशन अगर कहीं करोगे मास्टर से तो फिर डिटेल में जानने का ऐसा मौका मिलेगा। अभी कौन से सेमेस्टर में हो आप लोग? आप पास आउट हो तो वीएसडीएल वगैरह था नहीं था सिलेबस में? वेरिलॉग वीएसडीएल था, तो वहाँ पे जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती है ना, बस वही लैंग्वेज, उसी तरह की हार्डवेयर लैंग्वेजेस जो भी होती है वो उसी को यूज करते हैं। ओके, देन PLA में क्या चेंज दिख रहा है यहाँ पे ध्यान से देखो, दोनों ही गेट्स प्रोग्रामेबल है। तो जैसे हमारे एंड गेट्स के इनपुट हमारे कंट्रोल में थे, अब अगर मैं PLA में जाऊंगा तो और गेट्स के इनपुट भी मेरे हाथ में प्रोग्रामेबल होंगे। ठीक है, ओके, सो PLA दोनों ही गेट्स प्रोग्रामेबल हैं, तो स्टार्टिंग तो ऐसे ही होगी, तो ए और ए कॉम्प्लीमेंट।
ओके, अब देखिए एंड गेट्स प्रोग्रामेबल कैसे होंगे तो आपको बेसिक आइडिया है ही है, वो तो जस्ट यहाँ बना ही हुआ है। यहाँ पे और गेट्स प्रोग्रामेबल कैसे होंगे वो भी देख लेते हैं। ये देखो, तो ये एंड गेट्स के आउटपुट है, और अगेन यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं तीन और गेट ले ले रहा हूँ। अगेन जैसे कि मैंने बताया कि ये डिपेंड करेगा, अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन अवेलेबल होगी, आपको अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेक करना है। तो ये देखो, ये और गेट्स के इनपुट भी प्रोग्रामेबल आ गए लाइक दिस, और गेट्स के इनपुट भी प्रोग्रामेबल आ गए। तो अगर मैं सेम फंक्शन का एग्जांपल लेता हूँ, if I take same example, तो देखो यहाँ पे मुझे क्या क्या चाहिए। मुझे इस एंड फंक्शन में चाहिए A complement B C complement, मुझे इसमें चाहिए A B C complement, this is A complement B C, then A complement B C, A B complement C complement, A B complement C complement. अब ये इनपुट कैसे बनेगा, तो देखो ये ए कॉम्प्लीमेंट है, ये बी है, ये सी कॉम्प्लीमेंट है, this is A, this is B and C complement, A complement B C, A complement B C, A B complement C complement. Last में अगर मुझे कोई भी फंक्शन नहीं चाहिए, जीरो है, तो लाइक दिस। अब पहले फंक्शन में ये देखो, ये पहले तीन फंक्शन हो गए और उसके बाद ये दोनों सेकंड में, तो ये आपका F1 यहाँ पे आ गया, ये आपका F2 यहाँ पे आ गया। तो आपके इस बार और गेट्स का इनपुट भी हम अपने अकॉर्डिंग प्रोग्राम कर सकते हैं।
Okay, so third option बचा है आपका प्रोग्रामेबल रोम। अब उसमें है फिक्स्ड एंड गेट्स और प्रोग्रामेबल ऑर गेट्स। तो एक बार आप खुद भी ट्राई कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो तो कर लो, नहीं तो फिर मैं कर रहा हूँ। Next is programmable ROM. So P ROM.
This is A, A complement, B and B complement, C and C complement. अब एंड गेट्स फिक्स्ड, ठीक है, पीरो में आपने लिखा हुआ है कि एंड गेट्स क्या है, फिक्स्ड है, तो ये आपके एंड गेट्स फिक्स्ड होंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8। तो एंड गेट्स फिक्स्ड है, तो यहाँ पे तीन इनपुट के आठ कॉम्बिनेशन होते ही है, वो आठों कॉम्बिनेशन आपको बनाने हैं। फिर इसके बाद ये जो और गेट्स होंगे ये प्रोग्रामेबल होंगे, ये जो और गेट्स होंगे दिस विल बी प्रोग्रामेबल। अब अगेन वो और गेट, कोई भी गेट्स का जो काउंट है अगेन वो कॉन्फ़िगरेबल है, लाइक दिस। तो A complement for the first four gates, A complement, A complement, A complement, A complement, then A. अच्छा 1 2 3 4 3 5 है, so this is A, okay, this is A. Then B complement 2 times और उसके बाद 2 times B, B complement B, C complement C, C complement C, C complement C, C complement C. ये बन गया आपका पी रोम। बाहर जाके बात करो। This is your P ROM.
ये जो सर्किट हमने बनाया है ये प्रोग्रामेबल एंड गेट्स का, ये आपने कहीं ना कहीं देखा हुआ है। कहाँ देखे हो? कौन सा सर्किट है ये? इतना पार्ट डिकोडर, एग्जैक्टली। तो इसी को मैं सिंप्लीफाइड फॉर्मेट में बना सकता हूं। देखिए एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्मेट में। तो ये पी रोम कुछ भी नहीं होता है। सबसे पहले इसमें एक डिकोडर होगा, इसमें डिकोडर होगा 0 1 2 3 4 5 6 7। सबसे पहले इसमें डिकोडर होगा और डिकोडर के साथ प्रोग्रामेबल और गेट्स, डिकोडर के साथ प्रोग्रामेबल और गेट्स, डिकोडर के साथ प्रोग्रामेबल और गेट्स। तो ये देखो, decoder is nothing but the combination of, sorry, PROM is nothing but the combination of decoder and programmable OR gates. तो ऐसा भी एक आध बार क्वेश्चन में आ चुका है, मतलब एग्जाम में आ चुका है। हालांकि ये क्वेश्चन मैं अभी तुरंत नहीं करवाऊंगा आपको क्योंकि कोड कन्वर्टर पे बेस्ड है, लेकिन जस्ट आप कोड कन्वर्टर का क्वेश्चन नंबर 2 देख सकते हो। वहां पे आपको दिखेगा कि डिकोडर है और उसके बाद वो और गेट्स के क्रॉस वाला है। तो जस्ट देखने के लिए, सॉल्व अभी नहीं करना है। तो कोड कन्वर्टर क्योंकि मैंने बताया कि नंबर सिस्टम पे डिपेंडेंट है, तो नंबर सिस्टम के बाद ही कोड कन्वर्टर मैं करवा पाऊंगा। तो आज वो क्वेश्चन डिस्कस नहीं होगा, बट ये हमेशा पता होना चाहिए कि जो पी रोम है it is combination of decoder with programmable OR gate. It is a combination of decoder, उसको मैं डिकोडर यहां लिख भी देता हूं, it is a combination of decoder with the programmable OR gates, decoder with programmable OR gates.
ओके, सो वर्कबुक ओपन कीजिए, क्वेश्चन नंबर वन रीड करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर वन, तो ये एक स्टेटमेंट्स का क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, काफ़ी ओल्ड भी है ज़्यादा। अगेन ये सब बहुत ही स्पेसिफिक टॉपिक है, मतलब काफ़ी सारे साल में अचानक से कभी एक आध बार आ जाते हैं, ठीक है। जैसे 2017 के पहले क्वेश्चन ये दिखा भी नहीं है, तो बट इजी होते हैं, इसलिए हम कर ही रहे हैं कि आ जाए तो अच्छा है, हम स्कोर कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन वन में शायद दो ऑप्शंस करेक्ट होंगे, अब वो गलती टाइपिंग मिस्टेक है कि एग्जाम में था वो मुझे पता नहीं है, बट आ, सारे स्टेटमेंट्स को ध्यान से चेक कीजिएगा क्योंकि आ, दो ऑप्शंस करेक्ट हो सकते हैं। तो देखो, पहला पीरोम जो है प्रोग्रामेबल एंड गेट्स हैं और फिक्स्ड और गेट है, तो नो, ये तो इनकरेक्ट हो गया, ठीक है, A is incorrect. B, P L A, P L A contains fixed and gates, ये भी गलत हो गया। पी एल ए तो सामने ही दिख रहा है, दोनों ही प्रोग्रामेबल होते हैं, तो बी भी गलत हो गया। C, PROM contains fixed and, हाँ डिकोडर वाला है और प्रोग्रामेबल और गेट, यस बिल्कुल करेक्ट है, सी। और डी जो है PLA contains both programmable, yes D भी करेक्ट है। तो अब मुझे नहीं पता कि टाइप याद नहीं है, मतलब ये टाइपिंग मिस्टेक है कि क्या है, बट सी और डी दोनों करेक्ट है। ओके, अब क्वेश्चन टू रीड कीजिए। अब पीएलए सिंपल सी चीज है, ऑप्शन डी देखिए, कॉम्बिनेशनल सर्किट को रियलाइज, रियलाइज करना मतलब डिजाइन करना, इंप्लीमेंट करना। हमने देखा था दो एग्जांपल, फंक्शन एफ वन को बनाना है या एफ टू को बनाना है, तो कोई भी कॉम्बिनेशनल सर्किट को बनाने के लिए, डिजाइन करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए, तो question two option D is correct, question two option D is correct.
ओके, नेक्स्ट एक सर्किट आपको दिया हुआ है और आउटपुट एक्सप्रेशन आपको निकालना है। 2017 के GATE एग्जाम में आया था, इजीएस्ट पॉसिबल क्वेश्चन। एक चीज का ध्यान दो यहाँ पे, देखो हम लोग क्या करते थे, हम लोग P के लिए और P कॉम्प्लीमेंट के लिए देखो कॉन्सेप्ट या सर्किट कैसा शो करते हैं, ध्यान से देखिए, ये देखिए हम ऐसा शो करते हैं P के लिए और P कॉम्प्लीमेंट के लिए। इस क्वेश्चन में इसने क्या किया, ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन में इसने एक ये ट्रायंगल लिया है जो कि बफर और नॉट गेट दोनों में होता है। तो एक साइड इसने डायरेक्टली लाइन को खींच दिया है और एक साइड ये यहाँ पे ये बबल लगाने के बाद ऐसा लाइन से खींचा है और ऊपर में दिया भी हुआ है, ध्यान से देखो इसको P लिखा हुआ है, ये इनपुट P है तो ये P है तो ये P कॉम्प्लीमेंट, मतलब सब कुछ सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, है ना। P और P कॉम्प्लीमेंट की लाइन कौन सी है, Q और Q कॉम्प्लीमेंट की लाइन कौन सी है, R R कॉम्प्लीमेंट की लाइन कौन सी है। आधा मिनट का भी क्वेश्चन नहीं है, you will get the answer. तो बस उसको एक ये देखो, अगर यहाँ पे बबल होता तो ये नॉट गेट है, बबल नहीं है तो ये आपका बफर गेट है, तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन यूज कर लिया, ठीक है। तो जस्ट एक नोटेशन की बात है, सॉल्व कर लो, कुछ भी नहीं रखा है उसमें। ओके, आ, इसके बाद एक वो डिकोडर का जो क्वेश्चन नंबर 4 छूटा हुआ है उस पर आ जाते हैं। मेरे ख्याल से बस यही एक लास्ट क्वेश्चन बचेगा, क्योंकि क्वेश्चन 18 मल्टीप्लेक्सर का स्विचिंग से रिलेटेड है, वो आप ट्राई किए होगे तो बन भी गया होगा, तो ठीक है इस पे आ जाते हैं। टाइम बचेगा तो वो भी देख लेंगे। तो अभी के लिए तो डिकोडर का क्वेश्चन नंबर 4 ट्राई कीजिए, डिकोडर क्वेश्चन नंबर 4।
मतलब देखो ये एक ऐसा क्वेश्चन है, जस्ट ये अपने को पता होना चाहिए, हम लोग अभी GATE एग्जाम देने वाले हैं तो क्वेश्चंस जो है वो तीन कैटेगरी के आएंगे GATE एग्जाम में। एक जो एकदम से बन जाएंगे आपसे, दूसरे जिसको हमको बनाना ही नहीं चाहिए। GATE एग्जाम में कम से कम अप्रोक्सीमेटली तीन से पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनको हमको बनाना ही नहीं। और पहली चीज हमें पता होना चाहिए कि हमारा टारगेट हंड्रेड मार्क्स तो है ही नहीं है, हंड्रेड मार्क्स किसी का आता ही नहीं है GATE एग्जाम में। Target is not hundred marks, target is somewhere very good marks, eighty marks या नाइन्टी मार्क्स। एटी मार्क्स या नाइन्टी मार्क्स में भी मतलब टेन या ट्वेंटी मार्क्स नहीं चाहिए हमें। तो कुछ क्वेश्चंस तो आपको बनाने ही नहीं चाहिए। ऐसे दो टाइप के क्वेश्चन होंगे जो नहीं बनाने हैं। पहला क्वेश्चन जो बनेगा ही नहीं, दूसरा क्वेश्चन जो बनेगा बट इतना लेंदी है कि उस पर एक क्वेश्चन पे टाइम स्पेंड करने से बेटर है कि हम चार क्वेश्चन बना लें या तीन क्वेश्चन बना लें, वो ज्यादा बेटर होगा as compare to this question. अब बीच में ऐसा क्वेश्चन आपका फंस गया जो बन भी सकता है नहीं भी बन सकता है, वो डिपेंड करेगा सिचुएशन के ऊपर। अब वो सिचुएशन कौन सी होती है? सिचुएशन इतनी ही सिंपल है कि अगर आपका GATE एग्जाम में स्टार्ट अच्छा हुआ है, अगर एक फ्लो अच्छा चल रहा है, वो जो डाउटफुल वाले क्वेश्चन होते हैं ना, जो बन भी सकते हैं वो नहीं भी बन सकते हैं, वो बेसिकली डिपेंड करता है कि आपका माइंड उस समय कितना कूल है, कितना काम है, कितने आप स्टेबल कंडीशन में हो, कितने आपका पूरा कंट्रोल है अपने फोकस पे, कंसंट्रेशन पे। तो जो नहीं बनने वाले क्वेश्चन भी फ्लो फ्लो में बन जाएंगे। लेकिन अगर आपकी स्टार्ट खराब हो गई, आप ऐसे कहीं क्वेश्चन में फंस गए जो आपको नहीं करना चाहिए था, ऐसे क्वेश्चन में फंस गए जो कि आपका टाइम टेकिंग है, तो आपने अगर स्टार्टिंग में स्पीड अगर किसी तरीके से खराब हो गई तो पूरा कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। वहां पे फिर जो बनने वाले क्वेश्चन है वो भी नहीं बनने की कैटेगरी में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हमारा कंट्रोल होना चाहिए एग्जाम के दिन। कंट्रोल एग्जाम के दिन हमारा तभी होगा जब हमारे अकॉर्डिंग सब कुछ चलेगा। और हमारे अकॉर्डिंग सब कुछ चलेगा का मतलब है सबसे पहली चीज आपको पता होना चाहिए कहां पे आपको टाइम वेस्ट नहीं करना। जैसे ये एक ऐसा क्वेश्चन है। अच्छा, एक और चीज जो अब इसमें भी ना क्वेश्चन को आपको डिफरेंट राउंड्स में बनाना चाहिए। पहले राउंड में सारे क्वेश्चन वो बना दो जो कि बस एकदम आपको पता है कि देख के खुशी हो, अच्छा, देख के समझ में आ जाएगा कि हाँ ये क्वेश्चन तो मेरे को बनाना है। ऐसे क्वेश्चन बनाते चलो बनाते चलो। First round should be very fast. Second round में जहां थोड़ा सा भी फंसे थे, जिसको रिव्यू मार्क किए थे उसको देखते चलो, सेकेंड राउंड में बना लो। स्पेशली जैसे ये क्वेश्चन है, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको आपको पहले राउंड में बनाना ही नहीं चाहिए ऐसे क्वेश्चंस को।
जैसे स्पेशली आज हमने फर्स्ट क्वेश्चन जो किया डीले वाला 50 नैनो सेकंड जिसका आंसर था, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि हो सकता है आपसे बनेंगे भी लेकिन टाइम टेकिंग होंगे, आपका टाइम किल कर देंगे। उसकी जगह भैया पाँच क्वेश्चन बना लो, चार क्वेश्चन बना लो, वो ज्यादा बेटर है, क्योंकि एंड में नंबर ऑफ क्वेश्चंस काउंट नहीं होंगे, एंड में नंबर ऑफ मार्क्स काउंट होंगे। तो GATE एग्जाम देना कैसे है, उसकी स्ट्रेटजी, अब ये सब आपको कैसे पता चलेगा? मैं तो इतनी आसानी से बोल दूंगा, आप सोच रहे थे ये होगा कैसे हमारे इस एग्जाम में। ये तभी होगा जब आप नंबर ऑफ टेस्ट दोगे। और टेस्ट तो कुल मिला के जो GATE एग्जाम के रिस्पेक्ट में अगर मैं बात करूं, जो दो तीन चीज इंपॉर्टेंट है, टेस्ट अगर आप बहुत अच्छे से दे के नहीं गए तो बहुत कम उम्मीद है कि किसी का अच्छा स्कोर आ सकता है, क्योंकि कोई कितना भी इंटेलिजेंट हो टेस्ट तो वो दे के ही जाता है, प्रैक्टिस करके तभी उसके GATE एग्जाम में मार्क्स बनते हैं, क्योंकि टाइम की इंपॉर्टेंस है। रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो पढ़े हो अगर वही चीज एग्जाम में नहीं बनी तो मतलब क्या हुआ पढ़ने का। तो रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आपने आज कुछ पढ़ा है, अगर तीन महीने उसको नहीं पढ़ोगे तो ऑब्वियसली बात है दिमाग से निकल जाएगा, क्योंकि आपको भाई एक दो सब्जेक्ट नहीं पढ़ने, दस से बारह सब्जेक्ट पढ़ने, ठीक है। तो रिवीजन ये, और फिर आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है उसका मेन आइडिया, जैसे हम लोग भी पढ़ाते हैं या जो भी अपन डिस्कस करते हैं, तो अपन ऐसे कैसे बोलते हैं कि वो कम इंपॉर्टेंट है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी भी चीज का बहुत ही अच्छा आइडिया, उसकी इंपॉर्टेंस का अच्छा आइडिया तभी होगा जब आपको पीवाईक्यूज का आइडिया। तो पीवाई इंपॉर्टेंट मतलब क्या, पास्ट में बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, पीवाईक्यूज हैं, पिछले कुछ सालों में ट्रेंड में चल रहा है तो वो इंपॉर्टेंट है, अगर अदरवाइज वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये सब पूरा मिक्स एंड मैच है। तो GATE एग्जाम कैसे देना है उसके लिए पहली चीज तो कंटेंट है जो हम लोग पढ़ रहे हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज है कि स्ट्रेटेजी डेवलप करना, वो उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट आपका कंटेंट है। और स्ट्रेटेजी डेवलप आप कितने भी वीडियोस किसी के सुन लोगे उससे नहीं होगा, ये खुद सबके लिए अलग-अलग होते हैं स्ट्रेटेजी, और ये तभी पता चलेगा जब आप टेस्ट देते जाओगे। और टेस्ट में एक आखिरी चीज सुन लो ध्यान से, टेस्ट में ऐसा नहीं है कि आपने जैसे GATE ACADEMY का टेस्ट लिया, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी बना रहे हो, फिर उसमें एडवांस लेवल भी बना रहे हो, फिर उसमें टॉपिक वाइज भी बना रहे हो, फिर सब्जेक्ट वाइज, फिर आपके मॉक टेस्ट भी बना रहे हो। आपका सीधे सीधे टारगेट होना चाहिए ट्वेंटी से थर्टी मॉक टेस्ट बनाना कंपलसरी है। ट्वेंटी से थर्टी मॉक टेस्ट बनाना कंपलसरी है। बल्कि मैं तो ये सजेस्ट करता हूं कि जो भी कॉमन सब्जेक्ट है, जैसे नेटवर्क, कंट्रोल, सिग्नल, डिजिटल भी काफी हद तक हो गया, क्योंकि डिजिटल एक ऐसा सब्जेक्ट जो कि कॉमन नहीं है, बाकी सब एकदम सिलेबस मैच करता है इलेक्ट्रिकल से आपका, इलेक्ट्रॉनिक्स का बस डिजिटल थोड़ा सा कोर में ही आता है। तो जितने कॉमन सब्जेक्ट हैं उसमें अगर आप इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन के पीवाईक्यू बना लोगे तो आपकी प्रैक्टिस तो वैसे ही हो गई। तो आपको टेस्ट में उस पर ज्यादा फोकस करने की नीड नहीं है। टेस्ट में आपको ज्यादा फोकस किसमें करना चाहिए, कोर सब्जेक्ट्स पे, जिसमें कि इलेक्ट्रिकल के क्वेश्चन ईडीसी ईएमटी के नहीं है आपके पास, ये कम्युनिकेशन के, इंस्ट्रूमेंटेशन के भी नहीं है, ये है तो उस लेवल के नहीं होंगे। एक आध सब्जेक्ट अगर थोड़ा सा मैच भी करता है तो, तो कैसे टाइम को यूटिलाइज करना है इन आने वाले टाइम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट। तो इसको आप अच्छे से करोगे, टेस्ट सीरीज को अच्छे से फोकस करोगे, तो टेस्ट सीरीज देते देते ही आपकी स्ट्रेटेजी बनेगी। अगर आपने टेस्ट सीरीज नहीं दिया, आप स्ट्रेटेजी बना ही नहीं पाओगे। आप कितना भी पढ़ाई करके चले जाओ, कितना भी पढ़ाई करके चले जाओ, कितना भी रिवीजन करके चले जाओ, बिना टेस्ट की प्रैक्टिस के जाओगे तो ऑलमोस्ट मेरे अकॉर्डिंग तो इम्पॉसिबल ही है कि किसी का कुछ अच्छा स्कोर आ सकता है। ठीक है, सो टेस्ट सीरीज आप उसके अकॉर्डिंग बैक ट्रेसिंग करनी है आपको। मेरे को टेस्ट सीरीज भी देने हैं, इस दिन से चालू करूंगा तो मेरे को कम से कम अपने सब्जेक्ट्स कंप्लीट करने, उसके अकॉर्डिंग आपकी प्लानिंग होनी चाहिए इस बचे हुए टाइम की। ठीक है, तो ये सब चीजों का एकदम ध्यान रखेंगे, क्योंकि GATE exam is not only about कि आपका कंटेंट कैसे रेडी है, इज ऑल अबाउट कि आप एग्जाम के लिए कितना रेडी है। जो ये सब का मिक्सचर है जो हमने डिस्कस किया। टेस्ट सीरीज से स्ट्रेटेजी बनती है, उससे आपको टाइमिंग का पता चलता है, एग्जाम कैसे देना है, एग्जाम में वो तीन घंटे कैसे बिताओगे, उसके लिए आपको दस से बीस बार कम से कम वो, वो टाइम बिताना पड़ेगा कि भाई आप देखोगे कि अच्छा तीन घंटे में तो मेरे मतलब अभी थर्टी मार्क्स ही आ रहे हैं। एंड लास्ट पॉइंट बस है, कितने भी कम नंबर आएंगे टेस्ट सीरीज में, you should never stop giving test series, specially twenty mock test के बिना आप GATE एग्जाम में बैठना तो मेरे अकॉर्डिंग कोई मतलब ही नहीं है। That is a minimum basic criteria कि आपका ट्वेंटी मॉक टेस्ट होना चाहिए, फिर भले ही टॉपिक वाइज और सब्जेक्ट वाइज जीरो हो जाए वर्स्ट केस में। अगर टाइम है तो वो भी हमने बहुत अच्छी चीज है, लेकिन वर्स्ट केस में ट्वेंटी मॉक टेस्ट के बिना GATE एग्जाम में तो बैठना ही मत, है ना। तो जिसके लिए दस मॉक टेस्ट आप जनवरी के लिए बचा सकते हो, दस से पंद्रह या दस बारह पंद्रह डिपेंडिंग ऑन कि आपका सब, अ, सिलेबस कितना लेट खत्म होता है, कितना जल्दी खत्म होता है। एंड देन उसके बाद जो आपका बचा हुआ है वो आप दिसंबर में भी कंप्लीट कर सकते हो कुछ, और धीरे से आप पंद्रह नवंबर के बाद अगर आगे से आप लोगों को तो शायद मैक्सिमम जो लोग काफी पहले से हैं, कुछ लोगों का एग्जाम लगभग सिलेबस एंड ही होने वाला होगा यहाँ पे, तो वो थोड़ा सा आप स्टार्ट भी कर सकते हैं। मॉक टेस्ट के लिए रिक्वायरमेंट कभी नहीं होती है कि आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। एक मॉक टेस्ट आपको फिफ्टीन नवंबर के बाद से एक आध मॉक टेस्ट देके एनवायरमेंट या माहौल मतलब बेसिकली जो होता है वो फील करना स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो एक आध मॉक टेस्ट तो सिर्फ इसलिए दे दोगे कि बस देखना है कि भाई मॉक टेस्ट में कैसे आप हैंडल करते हो। मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे, ऑब्वियसली बात है पहले में अच्छे नहीं आएंगे, क्योंकि कैसे इमेजिन करोगे कि दसों सब्जेक्ट को आप रिवीजन कर लोगे सब कुछ, but still you have to start. तो अगर आप नवंबर में भी दो मॉक टेस्ट दे देते हो, दिसंबर में तीन या चार मॉक टेस्ट दे देते हो, तो जो बचे हुए मॉक टेस्ट है वो आप जनवरी के लिए प्लान कर सकते हो, ऐसे इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। तो धीरे धीरे आपको टाइमिंग का आइडिया होगा कि क्या गलती कर रहे हो, कहाँ वीक पॉइंट है, रिवीजन किसमें ज्यादा करना है। बिना टेस्ट के आप रिवीजन करते जाओगे तो उसका भी कोई सेंस नहीं होता। आप पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, जो आपको आता है वो और अच्छे से होते जा रहे हैं, जो नहीं पढ़े वो छूटे ही जा रहे हैं। टेस्ट दोगे पता चलेगा अच्छा ये तो मैं पढ़ा ही नहीं था, ये मेरे रिवीजन का पार्ट ही नहीं था, इसको भी मुझे पढ़ना है। तो बेसिक सारी चीजें, तो स्ट्रेटेजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर बहुत फोकस करना है, सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई और कंटेंट कंटेंट से नहीं होगा, है ना। तो आपको बेसिकली स्ट्रेटेजी पे भी वर्कआउट करना है।
ठीक है, क्वेश्चन को रीड कीजिए।
देखो बेसिक मीनिंग क्वेश्चन का पहले यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। Again I am not discussing this solution, question discuss कर रहे हैं, एक बार यहाँ डिस्कस कर लेते हैं, फिर आप और चेक कर लीजिएगा अगर आपने बना लिया या नहीं बनाया तो एक अटेम्प्ट और कर लीजिएगा। क्वेश्चन में एक जगह बात किया है डीमल्टीप्लेक्सर की, आपने देखा होगा वन क्रॉस एट डीमल्टीप्लेक्सर की बात कर रहा है, ठीक है। डीमल्टीप्लेक्सर लास्ट क्लास में हमने देखा ही था इन बेसिक। अब एक जगह बात कर रहा है कि ये दो एनकोडर, उस क्वेश्चन के बोलने का सिंपल सा मतलब ये है दो डिकोडर और ये सर्किट कंप्लीट, ये पूरे सर्किट से वो वन क्रॉस एट डीमल्टीप्लेक्सर बनाना चाहता है। इस पूरे सर्किट से वो वन क्रॉस एट डीमल्टीप्लेक्सर बनाना चाहता है, ठीक है। अब ये सीक्वेंस में दिख रहा है zero one two three four five six seven, और यहां भी ये सीक्वेंस में Y naught Y one Y two Y three Y four Y six Y seven. तो ये सीक्वेंस को मेंटेन करने के लिए डी इन का काम पीक्यूआरएस में कौन कर रहा है, एस टू का काम पीक्यूआरएस में कौन कर रहा है, एस वन का काम पीक्यूआरएस में कौन कर रहा है, एस नॉट का काम पीक्यूआरएस में कौन कर रहा है, ये हमें समझना है। इसी चीज को बस हमें चेक करना है। तो इस पूरे दो डिकोडर एंड कुछ लॉजिक GATE को यूज करके डीमल्टीप्लेक्सर बनाना चाहता है। और याद है हमने सिलेक्शन लाइन में आ, मल्टीप्लेक्सर में सिलेक्शन लाइन वाला कॉन्सेप्ट देखा था कि भाई अगर मुझे सीक्वेंस में चाहिए तो एमएसबी एलएसबी किसको लेना चाहिए, आउटपुट में जो साइड में है वो ज्यादा सिग्निफिकेंट होना चाहिए, वो कम सिग्निफिकेंट होना चाहिए। वैसे ही डिकोडर में जो ये डिसाइड करता है कि आगे कौन सा डिकोडर ऑन होगा वो ज्यादा सिग्निफिकेंट एज कंपेयर टू बाकी इनपुट्स। तो वो वाला जो कॉम्बिनेशन था, मैंने बोला था ना कि ये सीक्वेंस वाला एक ही क्वेश्चन में जाके यूज होगा, जो इस क्वेश्चन एग्जाम में जो एक ही क्वेश्चन आया, ठीक है। तो जस्ट मैंने इंट्रोड्यूस किया है क्वेश्चन को और फाइनली बता दिया है कि आपको पूछा है कि डी इन का काम इन चारों में से कौन करेगा, वैसे ही S two, S one, S naught का काम इन चारों में कौन करेगा, ये आपको पता करना है, ठीक है। एक बार आप चेक कीजिए।
आराम से बैठा कर, आराम से बैठा कर, पैर एकदम सीधा रख। बच्चा कोई ऐसा करके देखेगा मैं कैसे पढ़ाऊंगा, और ऐसे लात पे लात रख के देखेगा मैं कैसे पढ़ाऊंगा। ओके ओके, अब एक बस मेरे को बात बताओ, all of you please see here. देखो इतना तो क्लियर हो गया ना कि ये दोनों डिकोडर मिलके एक कुल मिला के आठ आउटपुट वाला डिकोडर बन रहा है, इतना तो क्लियर समझ में आ गया होगा। मतलब इसमें एक आउटपुट एक्टिवेट, इसमें एक आउटपुट एक्टिवेट, ऐसा तो नहीं होगा। उसने कनेक्शन ऐसा कुछ किया है ना कि इसका अनेबल है, इसका अनेबल है, या तो ये अनेबल होगा या तो ये अनेबल होगा। अब कुल मिला के एक एक करके आउटपुट एक्टिवेट होंगे। ये डिकोडर, दोनों के दोनों डिकोडर एक्टिव लो आउटपुट वाला है कि एक्टिव हाई आउटपुट वाला है? लो आउटपुट वाला है, ठीक है। मतलब जो एक्टिवेट होगा वो जीरो होगा, जो एक्टिवेट नहीं होगा वो वन होगा, जो एक्टिवेट होगा वो जीरो होगा, as simple as that. Okay, तो कुल मिला के एक बार ये जीरो होगा, नेक्स्ट में ये जीरो होगा, नेक्स्ट में zero zero, next time, next time zero, next time zero, next time zero and so. इसको आप कैसे समझोगे कि ये मान लो डी इनपुट आपका जीरो है, पहली कंडीशन में जीरो यहां पे जाएगा, फिर जीरो यहां पे जाएगा, फिर जीरो यहां पे जाएगा एंड सो ऑन। तो ऐसे आपस में एक एक करके रिलेट करना स्टार्ट करना है, क्योंकि देखो यहां पे वन टू डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पाएगा, क्लियरली दिख रहा है कि जीरो ही डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, वन वन करके सब क्या होते जा रहे हैं zero, one by one all are getting zero, all are not getting one. तो ये जो डी इनपुट है ये वन नहीं होगा, ये कितना होगा जीरो, क्योंकि डी मल्टीप्लेक्सर में जो इनपुट होता है वही डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो आप अपने माइंड में ऐसा एजम्पशन लाओ कि इसमें से एक डी इन है जिसकी वैल्यू जीरो होनी चाहिए, जिसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए, एंड ये जीरो एक एक करके इन सब में क्या होंगे, डिस्ट्रीब्यूट होंगे। किस कंडीशन में कौन सा जीरो, आई मीन इनपुट कहां जीरो डिस्ट्रीब्यूट होगा, वो, वो कौन डिफाइन करेगा, वो बाकी तीन मिलकर डिसाइड करेंगे। सो देखो मुझे बस ये बता दो, अगर मैं पी को वन कर दूंगा, just consider P is equal to one, P अगर वन हो गया तो ये इनपुट में क्या आएगा, वन, और यहां पे क्या आएगा, वन। अगर P वन है तो ये दोनों वन आ गया, दोनों एक्टिव लो अनेबल का इनपुट वन आ गया। दोनों देखो दोनों के अनेबल क्या एक्टिव लो है ना, तो भाई दोनों ही काम नहीं करेगा। मतलब सर्किट की पहली कंडीशन है कि P zero होना चाहिए, नहीं तो काम ही नहीं करेगा। क्योंकि अगर आपने P को वन कर दिया तो दोनों ही डिकोडर काम नहीं करेंगे। तो D इन एक्चुअली P से कनेक्ट होगा, एसोसिएट होगा, नॉट कनेक्ट होगा, एसोसिएट होगा। तो जैसे ये जीरो डिस्ट्रीब्यूट तभी होगा जब D in equal to zero है, वैसे ही यहां पे भी जीरो डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए डिकोडर को ऑन करना होगा। डिकोडर को ऑन करने के लिए P तो भैया जीरो पे ही फिक्स होना चाहिए। P किस पे फिक्स होना चाहिए? जीरो पे फिक्स होना चाहिए। तो ये जो D इन है ये P से एसोसिएट हो चुका है। ऐसे ही आगे सोचो, कुछ पॉसिबिलिटी लग रही है तो, और D इन और P में कुछ डाउट आ रहा है तो पूछो।
ओके, अब ये बताओ, अगर मैं Q को वन कर दूंगा फॉर एग्जांपल, देखो पहली चीज तो है कि P zero पे फिक्स हो चुका है, अब उस पर आगे डिस्कशन की नीड ही नहीं है। P zero पे फिक्स हो गया तभी सर्किट आगे काम करेगा, नहीं तो सर्किट ही काम नहीं करेगा। ठीक है, ये Q अगर मैं जीरो कर दूंगा तो कौन सा डिकोडर अनेबल होगा, ऊपर वाला कि नीचे वाला? P zero होगा तो ऊपर वाला, क्योंकि भाई एक्टिव लो अनेबल है ना, ये जीरो है, ये भी जीरो हो जाएगा तो zero plus zero equal to zero, ये ऑन हो जाएगा। और Q अगर जीरो है तो ये कॉम्प्लीमेंट होकर इनपुट वन हो जाएगा, तो ये वन हो जाएगा, तो ये काम नहीं करेगा। या सिंपल वर्ड्स में Q decide कर रहा है कि इनमें से कौन सा डिकोडर ऑन होगा। तो आप मुझे बताओ कि Q ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि RS ज्यादा इंपॉर्टेंट है? Q decide कर रहा है कि कौन सा डिकोडर ऑन करेगा, तो Q इंपॉर्टेंट है कि RS इंपॉर्टेंट है? Q इंपॉर्टेंट है। Q is more important than RS, जैसा कि डिकोडर में हमने डिस्कस किया था कि भाई वो जो होते थे ना, ये देखो दो लेवल ऑफ डिकोडर, फिर उसके बाद ये एक लेवल ऑफ डिकोडर, ये इससे कनेक्टेड है, इससे कनेक्टेड है, तो भाई ये इसके इनपुट ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डिसाइड करता था कि कौन सा डिकोडर ऑन होगा। हमने यही स्टडी किया है डिकोडर में। तो यहां पे Q is more important than RS, और इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है ना कि S2 ज्यादा इंपॉर्टेंट है S1 S0 से। QRS में Q ज्यादा इंपॉर्टेंट है, S2 S1 S0 में S2 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो Q किससे कनेक्ट हो गया? S2, S2 से कनेक्ट हो गया, एसोसिएट हो गया बेसिकली। या Q S2 का काम कर रहा है क्योंकि Q RS दोनों से ज्यादा सिग्निफिकेंट है। अब, अब मुझे ये बताओ, इतने सर्किट जो दिया है R और S में कैसे डिसाइड करोगे कि कौन सा ज्यादा सिग्निफिकेंट है? R सिग्निफिकेंट है ज्यादा कि S? हाँ, क्यों? A1 सफिक्स, एग्जैक्टली। देखो A1 A0, जैसे ये नॉट या A1 A0 दिखता है, माइंड में क्लियर होता है कि भाई 2 to the power 0, 2 to the power 1, तो भाई हमेशा जीरो वाला सबसे मिनिमम वेटेज होता है, तो A1 लेस सिग्निफिकेंट है, A1 सॉरी A0 लेस सिग्निफिकेंट है, A1 ज्यादा सिग्निफिकेंट है। ये R और S में ज्यादा सिग्निफिकेंट किससे कनेक्टेड है? S से कनेक्टेड है। तो यहां पे ये जो है ये उल्टा होगा, ये ऐसा, S is connected to S1 and फिर R किससे कनेक्ट हो जाएगा? S not से।
चेक कर लो, कोई डाउट है तो पूछ लो। सो, पहला होगा डी इन, फिर होगा एस टू, एस टू के बाद होगा एस नॉट और फिर एस वन, मतलब option D for Delhi is correct, option D for Delhi is correct. So combinational circuit complete होता है except for the code converter, जो कि मैं नंबर सिस्टम के बाद करवाऊंगा। तो कल हम लोग सीक्वेंशियल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Tomorrow we will start with sequential circuits, ठीक है। Thank you.